बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, जनरल जर्नल एंट्रीज़ का हमारा टॉपिक चल रहा था और आज एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट डबल एंट्री आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ। A customer cheque return by the bank rupees seventy thousand. अपनी तरफ से वैल्यू लिए रुपीज़ सेवेंटी थाउजेंड का चेक जो है किसी कस्टमर का जो है वो रिटर्न कर दिया बैंक ने। और कभी कभार ये ट्रांजैक्शन यूँ भी लिखी हुई आ सकती है, customer cheque has been dishonoured by the bank rupees seventy thousand. और कभी कभार ये लिखा हुआ आएगा customer cheque has been dishonoured by the bank rupees seventy thousand, value कोई भी आप ले लो। और कभी कभार यूँ भी लिखा हुआ आता है customer cheque return and mark N S F by the bank. N S F means non sufficient fund, यानी कि कस्टमर के अकाउंट में इतने फंड अवेलेबल नहीं है जितने का चेक बना के दिया है। तो ये तीनों में से कोई भी एक टर्मिनोलॉजी जो है लिखी हुई आएगी, a customer cheque has been dishonoured by the bank, a customer cheque return by the bank. तो याद रखिएगा जो रिटर्न चेक है, DISHONOURED CHEQUE है, उसकी डबल एंट्री बनती है। अकाउंट रिसीवेबल को हम डेबिट कर देते हैं और बैंक को कर देते हैं क्रेडिट बच्चों, यानी हमारा बैंक डिक्रीज हो गया, अकाउंट रिसीवेबल वापस से इंक्रीज हो गया, एसेट इंक्रीज हो गया और एक एसेट डिक्रीज हो गया, क्योंकि हमने जो बैंक को, अ, इंक्रीज करा था वो हमने क्रेडिट कर दिया। अब स्टूडेंट कहते हैं सर ये आपने इसकी डायरेक्टली एंट्री बनाई है, कुछ इसको ज़रा सा एक्सप्लेन कर दें कि किस तरीके से ये जो है एंट्री बनी है। तो मैंने इसके लिए एक केस स्टडी ली है। फॉर एग्जांपल हमने मिस्टर ए को जो है, हमारे कोई कस्टमर है जिनको हमने सेवेंटी थाउजेंड के गुड्स उधार बेचे थे, तो सारे स्टूडेंट्स को डबल एंट्री आती होगी। अकाउंट रिसीवेबल को मैंने डेबिट करा है बच्चों और सेल्स को एज यूजुअल मैंने क्रेडिट कर दिया। एसेट जब इंक्रीज होते हैं तो डेबिट में रिकॉर्ड करते हैं और जब रेवेन्यूज इंक्रीज होती है तो क्रेडिट में रिकॉर्ड कर दिया। यानी हमने किसी कस्टमर को, मिस्टर ए को, मिस्टर बी को, मिस्टर एक्स को सेवेंटी थाउजेंड के गुड्स उधार बेचे थे, तो एंट्री बनेगी अकाउंट रिसीवेबल डेबिट और सेल्स क्रेडिट। कुछ दिनों बाद हमने मिस्टर ए को या जो भी कस्टमर है उसको फ़ोन करके कहा कि जो है वो पैसे दे दें, जितना भी उसको टाइम पीरियड दिया था, महीने दिन का या डेढ़ महीने का या पंद्रह दिन का, बीस दिन का। तो जो मिस्टर ए ने अपने जो है ड्राइवर के साथ हमें जो है वो चेक भिजवाया, कैश नहीं भिजवाया बच्चों। तो एज यूजुअल हमने जो चेक आया था कस्टमर के पास से वो हमने अपने बिजनेस के बैंक अकाउंट में जमा करवा दिया। हमने अपने बिजनेस के बैंक अकाउंट में उसको जमा करवा दिया। तो एंट्री बनेगी बैंक डेबिट और अकाउंट रिसीवेबल को कर देंगे हम क्रेडिट, बैंक डेबिट और अकाउंट रिसीवेबल क्रेडिट। अब मेरा सवाल यह है कि नेक्स्ट डे बैंक से फ़ोन आया कि सर आपने जो ये चेक जमा करवाया था जिस कस्टमर का, मिस्टर ए का, मिस्टर एक्स का, व्हाटएवर, सेवेंटी थाउजेंड का, वो चेक जो है आपका DISHONOURED हो गया है। तो जब वो DISHONOURED हुआ है तो आप क्या करोगे, अकाउंट रिसीवेबल को वापस से डेबिट कर दोगे और बैंक को क्रेडिट कर दोगे। ये इसके पीछे की लॉजिक है कि DISHONOURED CHEQUE की जो है हमेशा डबल एंट्री बनती है बच्चों, वो आप अकाउंट रिसीवेबल को वापस से डेबिट कर देते हो और बैंक को आप क्रेडिट कर देते हो। जो आपने ये एंट्री बनाई थी इसको आपने कर दिया रिवर्स।
यानी अकाउंट रिसीवेबल डेबिट हो गया और बैंक को आपने क्रेडिट कर दिया। होपफुली आपको ये DISHONOURED CHEQUE की एंट्री विद कॉन्सेप्ट बहुत अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। Thank you.